बिना ज़्यादा बकवास की इस महीने की लेटेस्ट APN सेटिंग मैं आपको प्रूफ के साथ तो दिखाऊंगा ही, लेकिन कुछ चीज़ें आप जान लो। एक तो भाई किसी भी सिम पर APN काम करता है, इंडियन सिम पर तो काम करता ही है, उसके साथ साथ पाकिस्तान, बांग्लादेश या फिर अगर आप नेपाल में भी रहते हो ना, तब भी आपके फ़ोन पर कोई सा भी सिम कार्ड क्यों ना लगाओ, इस वाले APN को आप ट्राई करके इससे अपने इंटरनेट स्पीड को इंक्रीज कर सकते हो। लेकिन उससे पहले अभी से इस वीडियो पे एक लाइक कर दो और technomind ujjwal चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी ना भूले ऐसे वीडियोस पाने के लिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो इस महीने की APN सेटिंग को क्रिएट एंड सेट करने से पहले हम लोग डिफ़ॉल्ट वाले APN को एक बार चेक करके देख लेते हैं, इससे अभी कितना स्पीड आ रहा है। अब न्यू वाले APN को क्रिएट करते हैं। क्रिएट करने के लिए सिंपली आप फ़ोन के सेटिंग ऑप्शन पर जाओ, देन आपके पास SIM card and mobile network करके एक ऑप्शन आएगा, उस पर आपको जाना है। देन, देन आपको उस वाले सिम को सिलेक्ट कर देना है जिस भी सिम के अंदर आप इस वाले APN को डालना चाहते हो। उस सिम को सिलेक्ट करने के बाद आपको simply access point name option पे क्लिक करके इस वाले प्लस आइकॉन पर टैप कर देना है, तो ये वाला फॉर्म खुल के आ जाएगा। इसी के अंदर आपको सब कुछ स्टेप बाय स्टेप फिल करते जाना है, तभी आपके फ़ोन पर ये वाला न्यू APN सही से क्रिएट हो पाएगा। तो फर्स्ट में आपको यहाँ पे नेम ऐड करना है, आप नेम पे क्लिक करो और यहाँ पे आपको लिखना है speed space bot space hashtag twenty two X और हैशटैग ट्वेंटी टू एक्स एक साथ लिखना, सब कुछ स्मॉल में, और यहाँ पे एस और बी जो है आपका कैपिटल में होना चाहिए। ओके, इसके बाद आ जाता है आपका APN। APN पर आप जो भी सिम यूज़ करते हो उस सिम की नेम आप पहले डाल लो, उसके साथ आपको बी ओ टी बॉट सब कुछ एक साथ और स्मॉल लेटर में ऐड कर देना है। उसके बाद आता है प्रॉक्सी नॉट सेट, उसके बाद पोर्ट नॉट सेट, देन आपको मिल जाएगा यूज़र नेम। यूज़र नेम पे आप एस बी ट्वेंटी टू एट आप जो भी वाला सिम यूज़ करते हो, फॉर एग्जांपल मैं जियो यूज़ करता हूँ तो मैंने यहाँ पे जियो लिख रखा है, आप जो भी सिम यूज़ करते हो लिख सकते हो। और वोडाफोन आइडिया के लिए भी आप vi use करना। ओके, उसके बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पे पासवर्ड, इसे आप भूल से भी मत डालना पासवर्ड को। उसके बाद सर्वर मिलता है, सर्वर पर आपको W W W dot Google dot com को ऐड करना है। उसके बाद M S C not set, M S proxy not set, M S port not set, then M C C and M N C मिलता है, इसे भी आपको रिप्लेस नहीं करना है। उसके बाद ऑथेंटिकेशन टाइप, इस पे जाके आपको पी ए पी को सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद आता है APN टाइप, इसे भी आप नॉट सेट रखो। इसके बाद आपको मिल जाएगा APN protocol. APN protocol I P V four या फिर सिक्स रह सकता है किसी किसी फ़ोन पर, उसे आपको चेंज करके I P V four slash six पे डाल देना है। इसके बाद APN रोमिंग प्रोटोकॉल, इसे भी आपको I P V four slash six पे डाल देना है। इसके बाद आपको मिल जाएगा one of the most important setting B R R.
बी आर आई देखो सबसे पहले ना अनस्पेसिफाइड आपको मिलेगा, उसे आपको अनटिक करके इस वाले एपीएन के साथ एल टी एंड नीचे यू एम टी एस को टिक करके ओके दबा देना है। उसके बाद रहेगा एनवीएनओ टाइप, इसे भी आप नन रखो। इसके बाद आपको मोर ऑप्शन पे जाकर इस वाले एपीएन को सेव करना है एंड सेव करती आपको यहाँ पे speed board hash tag twenty two X वाला एपीएन देखने को मिलेगा। उस पर आप एक बार क्लिक करो और अपने फ़ोन को डेफिनेटली पावर बटन वाला जो रिबूट रीसेट रहता है वो मार लेना। इससे एपीएन आपके फ़ोन के साथ सही से अटैच हो जाता है। और उसके बाद अगर थोड़ा सा टाइम इस एपीएन को आप दे देते हो ना तो भाई आपको इससे ज़बरदस्त इंटरनेट स्पीड मिलने वाला है। मैं आपको अभी स्पीड टेस्ट करके भी दिखाता हूँ मुझे अभी इससे कितना स्पीड मिल रहा है। और फ्रेंड्स अगर आप एक गेमर हो तो भाई इस वाले एपीएन को अपने फ़ोन पर डाल के गेमिंग पिंग को तो भाई कम कर ही सकते हो। और उसके साथ साथ अगर आप एक लो एंड डिवाइस पर गेम खेलते हो और आपको लैग फेस करना पड़ता है तो भाई आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, आपको वहाँ पे CPU optimization करके एक वीडियो देखने को मिलेगा। उस वाले वीडियो को जाकर आप कंप्लीटली वॉच करो और उस वीडियो के अंदर जो जो टिप्स एंड ट्रिक्स दिखा रखा है ना मैंने, वो अपने फ़ोन पर अप्लाई करके देखो। इससे आप लो एंड फ़ोन पर भी हेवीली गेमिंग कर पाओगे। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले और technomind ujjwal चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अभी के अभी प्रेस कर दो ताकि ऐसे ही वीडियो अपलोड होते ही आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में।